लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले ब्रिटेन में रह रहे एक मल्टी मिलेनियर भारतवानशी ने अपनी लगजरी लाइफ की फोटो चैर की हैं। दावा है कि वो वीकेंड पर म्यूजीशन स्टिंग के घर जाते हैं और क्रिस्मस वेगास में रैपर नेली के साथ रहते हैं। वो वाचेस के शौकीन हैं और वो इने भोने के लिए ये 17 लाख रुपए के शैंपेन मंगाते हैं। हाला कि उन्हें शैंपेन पीने का शौक नहीं है। इस मल्टी मिलेनियर का दावा है कि उन्होंने एक हफ़ते के अंदर दो दो फेरारी कार खरीद ली और वो भी बिना बैंक बैलेंस चेक किये। बली मल्टी मिलेनियर बनने से पहले अपने पिता के कारोबार में मदद करते थे। उनके पिता का लिए सिस्टर में टेक स्टाइल वेर हाउस था। बिजनेस की दुनिया में अपना नाम कमाने के लिए 16 साल की उम्र में बली ने अपना खुद का क्लब नाइट बनाया और तरह के इवेट और गेनाइज कर सेलिब्रिटीज को होस्ट करते हैं। उन्हें बड़ा ब्रेक तब मिला जब सिंगर सिस्को ने अपने यूके टूर की रात को यादगार बनाने की बात की। इन दोनों को इनके एक म्यूचुल फ्रेंड ने मिलवाया था। इसके बाद DMX और ब्लाक आइड पीज जैसे ग्रूप बली को खुद अप्रोच करने लगे और उसे अपने इवेंट को रिच बनाने लिए कहने लगे। बली ने इसके बाद 2009 में दर रिच लिस्ट लॉंच किया। इसमें वो एलीट क्लास के लिए पाटीज और गेनाइज करते हैं। उन वहीं महेंगे इवेंट्स दुबाई के प्राइवेट आइल लैंड पर 170 करोड रुपे के खर्च में होते हैं। वो अपनी गरल अप्रेंड और मॉडल लेना सेंटो स्मार्टस के साथ ही रहते हैं और दोनों मिलकर दुनिया भर में ऐसे इवेंट और गेनाइज करते हैं। प्राइज करते हैं।